नमस्कार, स्वागत है आपका NewsroomPost में। मैं हूं आपके साथ रोशनी सिंह। एक्टर पॉलिटिशियन मिथुन को लेकर चिंतित कर देने वाली बड़ी खबर सामने आई है। mithun chakraborty को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अभिनेता से नेता बने अभिनेता को शनिवार यानी कि आज kolkata के apollohospital ले जाया गया। कथित तौर पर अभिनेता की तबीयत ठीक नहीं थी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया। दिग्गज एक्टर और बीजेपी नेता mithun chakraborty की हेल्थ के बारे में जानकारी उनके फैंस के बीच चिंता का माहौल बना हुआ है। kolkata के apollohospital में उनका इलाज किया जा रहा है। mithun chakraborty 73 साल के हैं। बता दें कि शनिवार को यानी कि आज सुबह mithun chakraborty को अचानक सीने में दर्द के साथ साथ बेचैनी भी महसूस हो रही थी, जिसके बाद उन्हें फौरन अस्पताल ले जाया गया। फिलहाल उनकी तबीयत अभी स्थिर है, अब घबराने वाली कोई बात नहीं है। फैंस उन्हें ठीक होने की दुआ भी मांग रहे हैं। दिग्गज अभिनेता मिथुन को हाल ही में प्रतिष्ठित पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। मिथुन को Hindi सिनेमा में डिस्को डांसर के तौर पर भी जाना जाता है। अपने एक्टिंग करियर में उन्होंने परिवार, मेरा यार मेरा दुश्मन, बात बन जाए और दीवाने तेरे नाम जैसी लगभग 350 फिल्मों में काम किया है। मिथुन बीते साल नवंबर में टीवी शो सारेगामापा के एपिसोड में चीफ गेस्ट के रूप में नजर आ चुके हैं। उन्होंने कई शानदार फिल्मों में काम किया। एक्टर ने कई टीवी शोज में भी जज रह चुके हैं। पिछले 15 दिनों से अभिनेता मिथुन kolkata में बंगाली फिल्म शास्त्री की शूटिंग में व्यस्त थे। विवेक अग्निहोत्री की मूवी the Kashmir files के बाद mithun chakraborty को आखिरी बार बंगाली फिल्म काबुली वाला में देखा गया था। फिल्म the Kashmir files में रिटायर आईएएस का रोल अदा करने के लिए उन्होंने बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए फिल्म फेयर अवार्ड से भी नवाजा गया था। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें।